Hello everyone, I am Yogesh Chandra Shukla, your biology faculty. आप लोगों का बहुत स्वागत है आज की क्लास में। मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत सुरक्षित होंगे। आज इस वन शॉट पे, मतलब शॉर्ट पे, सॉरी, आपको आज मैं बताने वाला हूं DNA rna क्या है, इनके मुख्य गुण क्या हैं और इनकी जो मेन कॉन्सेप्ट क्या हो सकते हैं जो आपको काम आएंगे आपके बोर्ड के लिए, आपके नीट के एग्जामिनेशन के लिए। इस बारे में हम बात करने जा रहे हैं। देखिए, सबसे पहली बात होती है कि DNA और RNA हैं क्या और हम इसमें क्या चीज पढ़ सकते हैं, किन किन चीजों के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। देखो देखो भाई, दुनिया में जब सबसे ज्यादा एक सवाल उठा था कि दुनिया में पीढ़ी दर पीढ़ी एक चीज एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कैसे जाती है, लक्षणों का बदलाव कैसे होता है, मनुष्य से ही मनुष्य क्यों पैदा होता है, शेर से ही शेर क्यों पैदा होता है, इसके पीछे रीजन निकल कर आया कि आनुवांशिक पदार्थ ही है जो वंशागतिकी के लिए निर्भर है, वंशागतिकी के लिए आवश्यक है। पीढ़ी दर पीढ़ी लक्षणों को ले जाने के लिए वंशागतिकी के लिए आवश्यक है, उसे हमने नाम दिया आनुवांशिक पदार्थ। ठीक है, अब आनुवांशिक पदार्थ नाम दिया, फिर बाद में पता चला कि आनुवांशिक पदार्थ क्या है। तो एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था फ्रेडरिक मिशर, ठीक है, फ्रेडरिक मिशर, ये साइंटिस्ट थे। इन्होंने बताया कि आनुवांशिक पदार्थ जो है ना, न्यूक्लिन करके एक नाम दिया, न्यूक्लिन, न्यूक्लिन होता है। फ्रेडरिक साहब ने बताया कि न्यूक्लिन वो पदार्थ है जो कोशिका के केंद्रक के अंदर पाया जाता है और यही आनुवांशिक पदार्थ है। बाद में इसका नाम, बाद में इसे कहा गया, इसे न्यूक्लिक अम्ल कहा गया कि असल में आनुवांशिक पदार्थ जो है वो न्यूक्लिक अम्ल है हमारा। ठीक है, न्यूक्लिक अम्ल आनुवांशिक पदार्थ कहा गया, कहा गया इसे। ठीक है, ये न्यूक्लिक अम्ल कहने के पीछे आल्टमैन करके साइंटिस्ट थे, आल्टमैन, ठीक है, आल्टमैन जो है साइंटिस्ट का नाम था, उन्होंने इसका नाम दिया कि ये न्यूक्लिक अम्ल है। अब सवाल में आता है कि न्यूक्लिक अम्ल क्या चीज होती है भाई, तो हमें पता चला कि जिसे हम न्यूक्लिक अम्ल कह रहे हैं ना, वो दो प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। प्रकार है पहला DNA और दूसरे का नाम होता है RNA. अब अगर मैं DNA की बात करूं तो इसका फुल फॉर्म होता है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक अम्ल, एसिड, न्यूक्लिक एसिड, और दूसरे का नाम होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, अब एक है RNA और एक है हमारा DNA, ये दोनों क्या है हमें यही जानना है। चलिए, सो अगला पार्ट हमारे पास जो निकल कर आता है कि what is DNA, DNA के बारे में क्या है, and what is RNA, पता चला कि DNA और RNA जो है ना, यह पॉलीन्यूक्लियोटाइड के बहुलक है, न्यूक्लियोटाइड के बहुलक हैं। अब यहां पर सवाल यह आता है कि यार ये न्यूक्लियोटाइड के बहुलक कैसे पता चला कि ये न्यूक्लियोटाइड के बहुलक हैं? अब हमको DNA rna ही नहीं पता, हम न्यूक्लियोटाइड को कैसे खोजेंगे? तो फिर पता चला कि न्यूक्लियोटाइड के बहुलक है, मतलब न्यूक्लियोटाइड को मिला मिलाकर मिला मिलाकर आप इसे कह सकते हैं कि इंग्लिश में अगर कहें तो पॉलीन्यूक्लियोटाइड की श्रृंखला है, मतलब एक बहुत बड़ी श्रृंखला है जो सिर्फ न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बना हुआ है और वो बनता है DNA और RNA को बनाता है। अब सवाल आ रहा है कि पॉलीन्यूक्लियोटाइड क्या चीज होता है? तो अगर हम खोजें कि न्यूक्लियोटाइड क्या चीज है तो मैं आपको बता दूं कि इन तीन चीजों से मिलकर बना होता है। एक शर्करा होती है, एक पदार्थ है शर्करा, दूसरे पदार्थ का नाम है नाइट्रोजनी क्षार, दूसरे पदार्थ का नाम है नाइट्रोजनी क्षार, और तीसरे पदार्थ का नाम होता है बेटा फॉस्फेट समूह, फॉस्फेट समूह। इन तीन चीजों से मिलाकर आपका न्यूक्लियोटाइड बनता है और न्यूक्लियोटाइड को मिला मिलाकर आपका DNA और RNA बनता है। तो सवाल अगर आप ये समझ गए तो ये समझ में आ जाएगा, और इसको समझने के लिए इन तीनों को समझना होगा। समझ रहे हैं बात को ना? तो बेसिक से स्टार्ट करते हैं। शर्करा क्या चीज है? शर्करा जिसे अपन शुगर कहेंगे, कौन सा शुगर होगा? असल में यह शुगर पेंटोज होगा। Why it is called pentose? 5 carbon वाला शुगर है, इसलिए हम इसे शर्करा कहते हैं, वो भी पेंटोज शर्करा। कितने प्रकार की होती है मेरे बच्चे? दो प्रकार की। यहां पर शर्करा दो प्रकार से बनती है, राइबोज शर्करा और एक का नाम है डीऑक्सीराइबोज शर्करा। राइबोज यह RNA में पाया जाएगा, RNA में पाया जाएगा, और डीऑक्सीराइबोज पाया जाएगा DNA में पाया जाएगा। क्लियर हो गई बात यहां पर भाई? ठीक है। तो न्यूक्लियोटाइड का पहला भाग होता है शर्करा। शर्करा 5 कार्बन वाली है, that's why pentose शर्करा, और यह दो प्रकार से होता है, first one is a ribose and दूसरा डीऑक्सीराइबोज। राइबोज की बात यह है कि इसे RNA में पाया जाता है और डीऑक्सीराइबोज DNA में पाया जाता है, that's why तो उसे डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं और इसको राइबोन्यूक्लिक एसिड, क्योंकि राइबोज पाया जाता है, डीऑक्सीराइबोज पाया जाता है। अब दूसरी बात आ गई नाइट्रोजनी क्षार। नाइट्रोजनी क्षार दो प्रकार के होते हैं बच्चे, एक का नाम होता है प्यूरीन, ठीक है, प्यूरीन, और एक का नाम होता है पायरिमिडीन।
नाइट्रोजनी क्षार दो प्रकार का होता है, प्यूरीन और पायरिमिडिन। प्यूरीन के भी दो प्रकार होते हैं और प्यूरीन के जो दो प्रकार होंगे उनमें से एक का नाम होता है एडिनिन और दूसरे का नाम होता है गुआनिन। ठीक है, दूसरे का नाम होता है गुआनिन। ठीक है, ये दूसरा पार्ट है गुआनिन, ये नाम है इसका। पायरिमिडिन के कितने प्रकार होते हैं? पायरिमिडिन तीन प्रकार के होते हैं। इनमें से सबसे पहले का नाम होगा साइटोसिन, ये पहला नाम है। उसके बाद हमारे पास अगला नाम जो हम रखेंगे वो आ जाएगा थायमीन। ठीक है, थायमीन, और एक नाम हो जाता है यूरेसिल। अब इन चारों में से पांच हैं टोटल, पांच में से कोई चार ही पाए जाते हैं। तो राइबोज सॉरी एडेनिन ये सब में पाया जाएगा, गुआनिन सब में पाया जाएगा, साइटोसिन सब में पाया जाएगा, लेकिन ये चौथा जो है ना वो सिर्फ पाया जाएगा RNA में। और ये चौथा जो है 4.1, 4.2 लिख देता हूं, 4.1 है ये जो RNA में पाया जाएगा, 4.2 जो है ये सिर्फ DNA में पाया जाएगा। तो आपको यहां से DNA और RNA में मुख्य दो अंतर निकल कर आ गए कि RNA जो है राइबोन्यूक्लिक एसिड है, DNA जो है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड है। DNA जो है वो भाई साहब आपको शर्करा डीऑक्सी शर्करा पाई जाती है, RNA में शर्करा राइबोज वाली पाई जाती है। अगर आप उसमें बात करें कि नाइट्रोजनी क्षार में, तो नाइट्रोजनी क्षार में एडेनिन, गुआनिन, साइटोसिन तो दोनों में पाया जाता है, लेकिन जो यूरेसिल है वो सिर्फ RNA में पाया जाएगा और थायमिन सिर्फ DNA में ही पाया जाता है। यह बात निकलकर आती है इस टॉपिक से। अब अगली प्रक्रिया में पहुंचे, तीसरा समूह है फॉस्फेट समूह, और फॉस्फेट समूह जो है इसका फॉर्मूला होता है H3PO4, और यह समूह मिलकर तीनों मिल जाते हैं तो न्यूक्लियोटाइड बन जाता है। ओके डन। तो यह है सबसे पहला पार्ट, और इससे आपको अंतर भी पता चल जाता है कि आप DNA और RNA में क्या अंतर निकालते हैं। आइए इनकी संरचना बनाने की तरफ में जाते हैं। अगर हम संरचना की बात करें तो देखो सबसे पहला आता है शर्करा। तो मान लो मैं शर्करा के साथ स्टार्ट करता हूं, तो शर्करा में सबसे पहला पार्ट आता है राइबोज। अगर मैं राइबोज की शर्करा बनाने जाऊं तो संरचना कुछ ऐसी बनती है। राइबोज की शर्करा बनाऊं तो पांच कार्बन की शर्करा कुछ ऐसी बनती है, H और OH, यहां सेकेंड पोजीशन पे भी H और OH, इधर भी H और OH, ऊपर में CH2OH। थोड़ा सा केमिस्ट्रिकल अगर याद करने की कोशिश करें तो आपको समझ में आएगा। पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा कार्बन, चौथा कार्बन, पांच कार्बन, पांच कार्बन है, पेंटोज शुगर है। डन। संरचना याद रखिएगा। दूसरे का नाम होता है डीऑक्सीराइबोज। डीऑक्सीराइबोज, इन दोनों में केवल एक अंतर आपको नजर आएगा और उस अंतर को आपको खोजना है, यह तीसरा अंतर होगा आपके पास में।
यह तीसरा अंतर हो जाएगा DNA और RNA में। ठीक है, कहीं अंतर आपको दिखाई दे रहा है? ये अंतर दिखाई देगा आपको इस नंबर पे। देखो उसका कार्बन अगर हम गिनेंगे तो यहां पर पहला, इधर दूसरा, इधर तीसरा, इधर चौथा, इधर पांचवा। सेकंड पोजीशन पे H है मेरे बच्चे और इसके सेकंड पोजीशन पे OH है। ये तीसरा अंतर हो गया आपको राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज में तीसरा चौथा अंतर। पहले नाम का अंतर, फिर शर्करा का अंतर, फिर शर्करा के बाद उसके नाइट्रोजनी क्षार का अंतर, और उसके बाद सेकंड पोजीशन पे शर्करा पे H है और इसके सेकंड पोजीशन पे OH है। That's why इसका नाम राइबोज है और इसका नाम डीऑक्सीराइबोज है। चौथा अंतर भी निकल आया, मतलब हम प्रकृति भी पढ़ते चल रहे हैं और अंतर भी बताते चल रहे हैं, दोनों चीजें साथ ही साथ में चलते जा रही हैं। आप इसे बहुत क्लियर तरीके से आप इसे समझ सकते हैं। अब अगर मैं आपको बताऊं तो ये पॉइंट आपको क्लियर रखने हैं। अब अगर हम इसमें बात करें कि जैसे ये न्यूक्लियोटाइड है और ये जो है शर्करा है, मैंने न्यूक्लियोटाइड आपको पढ़ाया है। एक और चीज हम समझ लेते हैं न्यूक्लियोसाइड, जो बच्चे के साथ सबसे बड़ी परेशानी होती है। अगर सिर्फ शर्करा, अगर सिर्फ शर्करा और सिर्फ और सिर्फ आपका नाइट्रोजनी क्षार है, आपका सिर्फ नाइट्रोजनी क्षार है, तो आपको जो है यहां पर पॉइंट है, ये दोनों क्षार है तो इसे आप न्यूक्लियोसाइड कहेंगे। ये जो है न्यूक्लियोसाइड, शर्करा नाइट्रोजनी क्षार न्यूक्लियोसाइड कहा जाएगा, शर्करा नाइट्रोजनी क्षार फॉस्फेट न्यूक्लियोटाइड कहा जाएगा, और इसके बहुलक का नाम DNA और RNA है। DNA के गुण, DNA की प्रकृति, DNA का कॉन्सेप्ट, खोजने वाले साइंटिस्ट और इतनी सारी बातें, इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज को हमने इस पोर्शन में पढ़ा है। बड़ा टॉपिक है, एक साथ पूरा कवर नहीं हो सकता, पूरी चीजें पढ़ने के लिए हमें एक लंबा समय लगेगा। और अगर आपको इस कम समय पे हर एक चीजों के आप सामने आपको डिटेल अगर आपको चाहिए, जितनी भी चीजें बताई हैं उससे भी ज्यादा डिटेल में अगर आपको पढ़ने की मंशा है तो आप हमारा बैच जिसका नाम है आखिरी वॉर, यह ले सकते हैं। यह बैच आप अगर आपको इसमें वन शॉट पढ़ाया जाएगा, आपको टॉप 500 क्वेश्चंस भी दिए जाएंगे, दो सैंपल पेपर भी होगा, हिंदी मीडियम का पेपर है, हर स्टेट बोर्ड का है। 8 जनवरी तक ये आपको नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिलेगा, तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं और इसके आगे के और कॉन्सेप्ट को आप कम समय में ही पढ़ सकते हैं। अदरवाइज हम इसमें पढ़ा तो सकते हैं, लेकिन कम समय में अगर आपको एक ही दिन में पूरा का पूरा चैप्टर, पूरी पूरी चीजें चाहिए तो आप इस बैच को ले सकते हैं एग्जाम से पहले प्रिपेयर करने के लिए। और अगर आप नेक्स्ट ईयर के लिए कर रहे हैं तो यूट्यूब में फिर आपको धीरे-धीरे सारे कॉन्सेप्ट दिए जाएंगे। So thank you so much, अपना बहुत ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़िए और इस कॉन्सेप्ट को अपनी कॉपी में लिख के रखिएगा। कमेंट सेक्शन पे मुझे फिर से बताओ कि न्यूक्लियोटाइड जो है वह किन किन चीजों से मिलकर बना होता है, और एक बात बस मुझे सोच के बताना कोशिश करना नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपसे बात करूंगा कि DNA का डबल हेलिक्स मॉडल, DNA दोहरी कुंडलित वाला होता है, इसे किसने बताया था? कमेंट सेक्शन में फटाफट मुझे आंसर देकर जल्दी से बताइए। Thank you so much, अपना ध्यान रखना।